नमस्यार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वगते दोसों आपके घर के इस बरतन में है पुरवजों का खजाना जो कि दोसों आपके किश्मत का धन है भगवान ने इन्हें आपके लिए श्रम हल कर रखा है लेकिन दोस्तों हम आप शिवी को बता दे कि इन्हें प्राप्त करने के लिए आपको कुछ विशेश पंत्रों का जाप करना होगा और कुछ विशेश शावधनिया अपने जुनकाल पर अपनानी होगी यह दोस्तों तभी जाकर यह प्रुवजों का खजाना आपके हाथ लग सकती है तो दोस्तों आज करी है विडियो आप शिवी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत प्रहूंगी इस विडियो को आप शुरू सरी कर गरंत तक देखेंगे तो दोस्तों विडियो में आप जानेंगे कि यह खजाना आपके घर के किस कोने में हैं किस जगह पर है और कौन शुरू बरतन में हैं इन्हें आप केशी निकाल सकती है कौन सा काम कौन शुपा है आपको यह शुमी करना चाहिए ताकि यह खजाना आपको दिख जाए दोस्तों तमाम जानकर्याच की इस विडियो में गरहों के गोचर पर रदा दित शाती जोती शास्त्रों के श्रला के नुशार हम आप शबी को बताने वाले हैं तो दोस्तों विडियो को शुरू से अंत तक जरूर दिखेगा दोस्तों आपने पिजले कई शमयों से इस प्रकार की विडियो देख रहे हैं कि यहां पर खजाना वहां पर खजाना लेकिंगे दोस्तों दावे के शात बता शुकते हैं कि आपने अभी तक कोई भी खजाना प्राप्त नहीं कियो होंगे दोस्तों अगर यह बात सच है तो कमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि खाजाना यानि कि पुरवज़ों का रखा हुआ धन हमारे दादा की यह जो दादा थे हमारे जो भी बड़े बुज़ूर थे जो बर्शों पहले इस दुनिया से निकल बशे हैं दोस्तों उनका ही धन यश में हमारे पास रहता है हमारे आश पास रहता है और जो तिर्शास्तों का कहना है कि जिसके भी जुनकाल में शिर धन रहते हैं दोस्तों उनके किश्मत का धन हुआ होते हैं भगवान किश्यन की शुरूप में उन्हें वाद धन देते हैं पशरते उन्हें पहचानने के अवशकता होती है उन्हें कुछ विश्यस बातों का ध्यान रखने के अवशक्ता होती है अगर आप उन्हें शक्व बातों का ध्यान रखेंगे तो दोस्तों यकीनन भगवान आपको हुआ धन अवशी देता है तो दोस्तों आने वाले तीन दिनों के अंदर आप शिवे के जुनकाल में या धन मिलने की परबल शभानाई बन रही है तो दोस्तों या शिमे कोई भी गलती ना करें और इन मंत्रों का जाप करें इन बातों का उश्येश ध्यान रखें तो जरी दोस्तों बात करती हैं पूरे विस्तार से उसे पहले दोस्तों जो भी मातालक्षमी के सच्चे भगते हैं धन की देवी मातालक्षमी के सच्चे भगते हैं तो दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरूर ही करें और कमेंट पूश में सच्ची मन से जय मालक्षमी जरूर लिग दें दोसों माता लक्ष में किरपा आप शिवी को प्रैप्त होगा और यह किश्मत का धन आप शिवी को प्रैप्त होगा जी दोसों तो आई दोसों बात करते हैं दोस्तों आप शबी को बता दें कि प्रोजों का रखा हुआ अगर आपको पाना है अगर आप पाना चाहते हैं तो दोस्तों कुछ विश्यस बातों का आपको अपने जुनकाल में ध्यान रखना होगा अगर आप यहां गलती पिछले शमें किये हैं तो दोस्तों उनमें आपक कार्यों को रोग दे कि दोस्तों माता लक्षमी उनके घर कभी दिखाई ने देती जो धन को वेर्थ में वई करते हैं जितना तुम मुझे शम्हाल कर रखोगे में तुना तुमारी पाश रहोगी अगर तुम में योही बेवज़ा खर्च करती रहोगे तो तुमारी घर में मा करने के लिए शब्से ज्यादा जरूरी चीए तो दोस्तों गांट बानने इन बातों को इसको बान दोस्तों आप शबी को बता दे अगर आपके जुनकाल में एशा वेक्ती है जो कि आपको लगातार कहता है कि चलो आज यहां कारी करते हैं जिनमें इतना रखम खर्चा तो दोस्तों आज यह से लोगों श्यापको रिष्टा तोरना होगा कि दोस्तों यह से जो लोग हैं हमेशा धन की खर्च के बारे में बात करती हैं तो दोस्तों यकीन मानिए यह लोग आपकी जुनकाल में यकीन अंदर श्यापके अच्छी नहीं होंगे बाहर से तो आपक खुद उनके प्रत्ति आकर्श्ट होंगे यह चीज आपको लेना है यह कारियों में आपको पेश्अने मेरिश करना है अपने अप उस जगह पर आप जाएंगे तो दोस्तों कभी भी दूसरे को बातों में आकर आप पेशो को खर्च ना करें दोस्तों इस बात रखें तो द्धानलगना ना है जैसे कि दोस्तों अपने यह बड़ी बुझर्गी वैक्तियों का आपको हमेशा बात माननी चाहिए उनकी शलागंगा चाहिए दोसों कहते हैं कि बड़ी बुझर्ग भगवान की शमान होते हैं इसलिए तो दोस्तों लोग जो होता कि जो चमक है वो बहुत ही अच्छी होगी और धन पिने में आपको बहुत ज़्यदा शाहिता करेंगी मालक्षी में इनसे प्रशन होती है जिए दोस्तों इस बात का ध्यान रखें तो घर में अगर आपको शबी के आदर्शमान करते हैं दान पून करते हैं जिए दोस्तों ए कि अच्छी आपके जुनकाल में हुआ परवल होंगी तो दोस्तों इन बातों को अपने घर में पोर्यूंच करें इसको आप शिव को बिता दे कि बाहर यह वस्ता में अगले आप इन बातों के यैदन रखे जितना होजा कि दोस्तों खुद include और आप शित्राइब श्रौत अज रख़ांप को पता दे कि दोस्तों से rock कर दोस्तों की आने वाली तीन नों के में ऌपको बिलकुल भी में नहीं करने हैं क्यों तो ने वाली तीन नों की अंदर यह है। को मिलने वाले हैं तो तीन दिनों के अंदर जो बड़ी खर्चे हैं उन्हें आप रोग दे दोस्तों अगर आप इन श्रभी बातों का ध्यान रखते हैं तो आप श्रभी को बता दे कि मालक्षमी श्वेंग आपको शंकेत देंगी कि आपको यह धन कहां पर मिलेगा केशी मिल तो दोस्तों सीधी श्रभात है कि मालक्षमी का श्रभात आपको आ चुका है और आपको इन प्राप्ति का यह धन कीषुआगा धन तो आध्यों जिवनकाल में अगर आने वाले तीन दरों के अंदर इस्वी गटनाई होती है। तो आपको कौन श्री कारी करने हैं, ताकि यह धन आपको प्राप्त हो जाए। चलिए दोस्दों बात करते हैं. दोस्तों आप शबी को बता दे कि जोनकाल में धन प्राप्त करने की बहुत शारी उपाय है दोस्तों उनमेशे एक खाश मंत्र हम आप शबी को बताने वाले हैं दोस्तों यह खाश मंत्रों का आपको जाप करना है जिस दिन अगर आपको यह शंकेत दिख जाए उशी दिन जे दोस्तों अगर आप इन मंत्रों का जाप करते हैं तो दोस्तों निस्चिती आपको यह खाजाना दिख साएगा तो दोस्तों आप शुभी को बता दें कि अगर या शंकेत आपको मिल जाते हैं तो दूसों उसी रातरी को को आपको करना क्या है दीपक आपको जलाना है, तो दीपक को प्रणाम ख κα्णते हुए眼हरि आप इस मंत्र का जाब करें और रचया अपका कल्यान होगा आच्छा श्वास्त मिलेगा धन की जो आवा के वबढ़ेगी और आपके घर में जो प्रुवजों का खजाना है वो आपको दिख जाएंगे वो दोस्तों सत्रों का बिंश्य विनाश होता है तो दोस्तों इस मंत्र का आपको यह में जाप करना है वो मंत्र इस प करना है जब आपको शंकीत प्रापोजाए जई दोस्वोग वेश्याप करते ही आपको अशयी रात को या खाजना सायगा जैसग इसवारं में किसी जगह आपको मिल जाएगा तो दोस्तों आपको एक और विशेश बात का ध्यान रखना है जो कि दोस्तों बहुत ही ज़्यादा आवश्च करने की बाद जब भी आप भोजन करने बेटें तो मालक्षमी को परिणाम करके उसका धन्यवाद आवश्च करें मैं आपका दिवे का हक ना हो मेरी कमाई पर जिनमें में परिट अन्य को दिवे परशाद की रूप में गरहन कर शकूं दोस्तों इनसे मालक्षमी बहुत इदा प्रशन होंगी और यह धन आपके पाश रहेगा और जिनकाल में कभी भी धन की कमीने होगी तो दोस्तों इन बातों के धन रखें दोस्तों उम्मीद करतें कि आज के यह वीडियो आप शिवी को पच्छन आया है तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रू करें और कमेंट वक्स में सच्चे मंसी जै मालक्षमी जरूर लिखें धन्यवाद